बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप easy visa यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैंने आपसे आज बात करनी है IRCC introduced a new two year innovation work permit via global hyper growth project on April 15, 2024. This new stream will allow eligible candidate Canadian companies to hire foreign worker without a LMIA job offer under tier 0, 1, 2 and 3 are considered high skilled jobs. ठीक है, क्लियर हो गया? यानी कि तकरीबन तकरीबन अब जून में हम हैं, मई से एक महीना पहले और मई के अप्रैल के 24-15 को, यानी कि आज से डेढ़ महीना पहले जो आपको मैंने इंट्रोड्यूस करवाया था प्रोग्राम, वो था ये वाला प्रोग्राम global hypergrowth project. और इसके बारे में मैंने आपसे बात करनी है कि आपने इसके ऊपर कैसे वर्क करना है, क्यों वर्क करना है, क्या ज़रूरत है वर्क करने की। आपके सामने मैं काम करूंगा, लेकिन इससे पहले अनाउंसमेंट सुन लीजिएगा। और वो ये है कि ये जो आने वाली 19 तारीख है, ये जो आने वाली 19 तारीख है, अब मैं आपको डेट्स दूंगा, डेट्स आपने लेनी है, शॉर्ट में भी दूंगा, कम्युनिटी में भी दूंगा, आपने देखना है उसको। 19 तारीख को हमारी Islamabad में काउंसलिंग्स हैं, ठीक है। और ये काउंसलिंग्स या आने वाली काउंसलिंग्स जो हमारी हैं 19 तारीख को, 20 तारीख को, 21 को, 22 को, 23 को, 24 को, 25 को, 26 को, 27 को, यानी कि पूरा वीक जो है, इसके लिए हमने एक मोबाइल नंबर खोला हुआ है जिस पर आप बुकिंग कर सकते हैं। अभी से लेकर बुकिंग ऑन है, जैसे ही आप वीडियो देख लें आप बुकिंग कर सकते हैं, राब्ता कर सकते हैं, आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा, जितना जल्दी हो सके मिल जाएगा, क्योंकि बारी का वेट किए जाएगा, कीजिएगा, आपको रिप्लाई कर देंगे काउंसलिंग के हवाले से, ठीक है। और मैं एक ईमेल एड्रेस दे दूंगा, वहां पर भी आप रिप्लाई करवा सकते हैं। अगर आपने वहां पर कोई अपनी बुकिंग कर दी है तो आप वहां पर भी शेयर कर सकते हैं, आपको देखा जाएगा। मेरी ऑफर आप लोगों के लिए ये है और मेरी ख्वाहिश ये है कि जब मैं आपसे मिलता हूं तो मुझे आप लोगों को कुछ ना कुछ देना होता है। तो वो देने का मामला ये है कि मैं चाहता हूं कि मेरी आपकी मुलाकात भी हो, मैं आपकी काउंसलिंग भी करूं, उससे पहले मैं आपकी असेसमेंट भी करूं और मैं आप लोगों को बेहतरीन ऑफर दूं कि भाई ये प्रोग्राम आपके लिए बेस्ट है। मेरा टारगेट तो इस प्रोग्राम का है कि मैं आपको इसमें डालूं, क्योंकि उसमें LMIA फ्री है, LMIA है ही नहीं, LMIA है ही नहीं, ठीक है। तो मैं इसमें डालने की कोशिश करूं। अगर इसमें प्रोग्राम में कोई नहीं आ रहा होगा, कोई हाई स्किल्ड वर्कर में नहीं आ रहा होगा, कोई स्किल्ड वर्कर में नहीं आ रहा, कोई कमी होगी, तो उसको फिर हम किसी और प्रोग्राम में शिफ्ट करेंगे। यूरोपियन प्रोग्राम हो सकता है, ऑस्ट्रेलिया हो सकता है, या कोई और हो सकता है, डिपेंड करेगा। यूरोप में या ऑस्ट्रेलिया में या कहीं और अकोमोडेट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन यहाँ पर या जो भी सूटेबल प्रोग्राम होगा हम उसमें अकोमोडेट करने की कोशिश करेंगे। लेकिन मेरा टारगेट यह है कि मैं आपको एक कम अज़ कम ऐसे प्रोग्राम में जरूर डालूं जहां पर LMIA का चक्कर ही नहीं है। यहां के लिए मैं आप लोगों के लिए काउंसलिंग को भी फ्री करना चाहता हूं, ठीक है ना। आप फ्री काउंसलिंग कैसे करें, ठीक है ना। कुछ लोग बोलेंगे हमने तो पेमेंट कर दी है, ठीक है ना, पेमेंट कर दी है, बिल्कुल पेमेंट कर दी है, सबने पेमेंट करनी है, पेमेंट सबने करनी है, ठीक है। लेकिन फ्री काउंसलिंग कैसे होगी? जिन लोगों ने पेमेंट कर दी है और जो लोग पेमेंट, जो लोग नए आ रहे हैं उन्होंने पेमेंट करनी है, काउंसलिंग को बुक करने के लिए पेमेंट करनी पड़ेगी। लेकिन जैसे ही आप इस प्रोग्राम में आएंगे, आईआरसीसी के प्रोग्राम में आएंगे या आप यूरोप के प्रोग्राम में आएंगे या आप ऑस्ट्रेलिया के प्रोग्राम में आएंगे या आप न्यूजीलैंड के प्रोग्राम में आएंगे, वर्क वीज़े के किसी भी प्रोग्राम में आप आएंगे, आपको इन लोगों को जो लोग बुकिंग करवा रहे हैं 19 तारीख से लेकर 28 तारीख तक की जिनकी बुकिंग हो रही है, जिनसे मैंने फिजिकल मिलना है, इन लोगों को काउंसलिंग के पैसे रिफंड कर दिए जाएंगे। इनके पास एक कोड होगा, ठीक है ना, उस कोड की कीमत जो है वो यही होगी जो आप काउंसलिंग के लिए पे कर रहे हैं। आपने वो कोड कैश करना है, आपने वो कोड बोलना है कि मुझे इसको क्लेम करना है और मेरी बुकिंग हो गई है इस प्रोग्राम के अंदर। तो जब आप पेमेंट कर रहे होंगे अपने इस प्रोग्राम को बुक करने के लिए, तो आपकी काउंसलिंग की फीस माइनस कर दी जाएगी आपकी बुकिंग से, आपका कोड कैश हो जाएगा। यानी कि मतलब ये हुआ कि एक काउंसलिंग के ऊपर, एक बुकिंग के ऊपर एक बंदा जो है वो फ्री काउंट होगा। और आप मेरे साथ अपनी जो आपकी फैमिली है, यानी कि अगर आपके फादर हैं, मदर हैं तो वो, या आपकी जो वाइफ है तो वो, या अगर आप वाइफ हैं तो आपके शोहर है जो वो, वो मिल सकते हैं, ठीक है ना, वो एक ही नशिस्त में मिल सकते हैं। ये नहीं कि एक बंदा बैठेगा तो कोई और बैठेगा नहीं, ठीक है। ये हमारी मीटिंग आपसे होगी, वन टू वन मीटिंग होगी। और मैंने आपसे कहा कि जैसे आपकी बुकिंग होगी किसी प्रोग्राम के अंदर, आपको आपकी जो काउंसलिंग की फीस है वो रिफंड कर दी जाएगी। ये बिल्कुल जिन लोगों ने पेमेंट कर दी है उनसे भी कह रहा हूं, जिन्होंने नहीं की उनसे भी कह रहा हूं। अब आ जाइए इस प्रोग्राम के अंदर, मैंने कहा ये आपको इल्म में आ चुका है कि इसके अंदर LMIA है ही नहीं, विदाउट वर्कर्स, विदाउट LMIA। तो इसको अब हम गौर से देख लेते हैं। आपको मैं लिंक दूंगा ऑफिशियल, उस लिंक पे जाइएगा और वहां पर अपने आप को देखिएगा। कहते हैं हाईलाइट्स क्या है। Canada announce a new two year innovation stream pilot. ये पायलट प्रोग्राम है जो कि आगे खत्म हो सकता है या कंटिन्यू रहेगा। अप्रैल 15 Canada introduce a new two year innovation work permit. This innovation stream will bring in highly skilled foreign worker without an LMIA. Family members of these foreign worker will be eligible to work under any employer in Canada. The two-year innovation stream work permit will end on March 22, 2026. तो आप लोगों के पास चांस ये है कि आप मार्च 22 मार्च 2026 तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। दो साल का work permit होगा, LMIA का चक्कर होगा ही नहीं। कंपनीज कौन सी हैं बता के जाऊंगा, दिखा के जाऊंगा, स्क्रीन पे देख लेना, रोक लेना, पढ़ लेना, अप्लाई कर देना उसके ऊपर, या हमसे करवा लीजिएगा। हमसे करवाएंगे तो हमने आपको मैंने बता दिया क्या प्रोसेस होगा उसका। आप प्रोग्राम में आ जाएंगे और ये प्रोग्राम जो है ये आपको और आपकी आपको दिलवाएगा work permit. आपको उस कंपनी में काम करना पड़ेगा और आपकी फैमिली को, आपकी बीवी को, आपके बच्चों को ओपन work permit मिलेगा। अगर बीवी को मिल गया जॉब तो हस्बैंड की ओपन work permit है, अगर हस्बैंड का ओपन वर्क अगर जॉब हो गई तो बीवी की ओपन work permit है, ये हो जाएगा। और आपके बच्चे अगर उस काम में आते हैं तो वो भी हो जाएंगे। Innovation stream employer specific work permit. If you receive a job offer from one the employer participating in the hyper growth project, You are eligible to apply an employer specific work permit under the innovation stream. Sections लिखे हुए हैं, तमाम चीजें लिखी हुई हैं, मैं आपको सीधे लेके जाऊंगा। ये पहले कंपनी के नाम देके जाऊंगा। 8 companies in Canada hire foreign nationals without needing an LMIA. आप लोगों को करना क्या है, तरीके से अप्लाई करना है, एक शानदार किस्म का कैनेडियन बेस सीवी बनाना है, एक शानदार किस्म का कवर लेटर बनाना है, उसके अंदर अपने ज़ात के और कंपनी के डिमांड के की पॉइंट्स ऐड करने हैं, ठीक है। और उसके बाद आपने इन कंपनीज को जो आपके सामने स्क्रीन पर नजर आ रही हैं सर्च करना है, उनकी वेबसाइट पे जाना है, वहां पर कैरियर का बॉक्स खोलना है और उसमें अकॉर्डिंगली अप्लाई करना है। और ये अप्लाई 2 साल तक जारी रहेगा, 2 साल तक आप लोगों की कॉल आ सकती है, उसका फॉलोअप करना है, कंपनी को फॉलोअप की ईमेल करनी है, कंपनी से आप बात कर सकते हैं, कंपनी से बात करने के लिए नंबर दिए हुए हैं, उसके लिए आपके पास ईमेल भी है, उसके लिए आपके पास कॉल भी है और उसके लिए आपके पास एड्रेस भी है। आप अपनी डॉक्यूमेंट को डीएचएल भी कर सकते हैं और जो आपके पास ऑफर आएगी उसके अंदर आपको LMIA दरकार नहीं होगा। इससे और बड़ी क्या बात होगी। आप कहते हैं जो, जो बातें आप कर रहे हैं ये आपने ली कहां से हैं, तो ये आपके सामने मैंने खोल दिया Canada dot C A official website. अगर ये तमाम काम हम करेंगे तो सीवी हम बनाएंगे, कवर लेटर हम बनाएंगे, अप्लाई हम करेंगे, हमारे उस प्रोग्राम में आएंगे तो आपका जो काउंसलिंग है वो फ्री काउंट होगी, आप हमारे प्रोग्राम में आ जाएंगे and you will be refunded, ठीक है। यहाँ पर ये रहा जी प्रोग्राम, उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, जिसकी टोटल फीस है एक सौ पचपन डॉलर, एक सौ पचपन डॉलर कैनेडियन। कितने बनेंगे पाकिस्तान में वो हिसाब लगा लेना, मैं क्या कह सकते हैं, पंद्रह, तीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार रुपये शायद, पैंतालीस हज़ार रुपये शायद, पता नहीं। आप लोग कमेंट करें और मुझे बताएं, Canada one fifty five dollars multiply by P K R, what is the answer, ठीक है। तो यहाँ पर आपने इस प्रोग्राम को यहाँ से लेना है, पढ़ना है और उसके बाद इसके सेक्शंस पढ़ने हैं और उसके बाद आपने आगे बढ़ना है। ये तमाम के तमाम जो डिटेल है आपके सामने global hypergrowth project की है और मैं उम्मीद करता हूं कि ये तमाम प्रोग्राम जो है आपको समझ में आ गया होगा। इसमें अप्लाई करने का फ-, तरीकाकार बिल्कुल मैंने समझा दिया है, मैंने पूरा दे दिया है आपको, ठीक है। Cover letter, CV, career box, enter, follow up, सब बता दिया है। अप्लाई कैसे करना है यही सवाल होता है ना, मैंने पूरा बता दिया है इस वीडियो को, दोबारा देख लीजिए और उसको फॉलो कीजिए and you will get everything till apply. जब अप्लाई का जवाब आ जाए उसके बाद प्रोसेस होता है, वीजा प्रोसेस होता है, डॉक्यूमेंटेशन होती है, वो आपको फॉर्म भेजेंगे, वो आपने वापस करने हैं, उनको भर के वापस करने हैं, ठीक है ना, साइन करके वापस करने हैं, ऑफर कबूल करनी है, उसके बाद वो काम करेंगे, आपने उसको रिसीव करके आपने उसको फॉलो अप करना है। मैं उम्मीद करता हूं कि ये काफी है और मैं आपसे मिलने आ रहा हूं 19 तारीख को Islamabad में, उसके बाद फिर Lahore है, मुजफ्फराबाद है और जहां जहां पर Karachi है, तमाम लोगों से मेरी मुलाकात होगी। लेकिन जो Karachi है वो 27 तारीख के बाद है, ठीक है, क्लियर होगा क्योंकि मेरा पूरा टूर वहां से कंप्लीट होगा। Then I will arrive in Karachi, last my destination, और उसके बाद फिर मैं अपने काम पे चला जाऊंगा इंशाल्लाह। मैं भी काम करता हूं। अगली वीडियो में मिलते हैं, अल्लाह हाफिज।